नमस्कार, आप देख रहे हैं कुरुक्षेत्र, मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। दिल्ली में शराब घोटाले से जुड़ी बड़ी खबर यह है कि केजरीवाल के करीबी विजय नायर को पांच दिन की CBI रिमांड पर भेज दिया गया है। CBI ने कल रात विजय नायर को गिरफ्तार किया था। विजय नायर की गिरफ्तारी को लेकर आम आदमी पार्टी ने बड़ा मुद्दा बनाया। मुख्यमंत्री केजरीवाल ने आरोप लगाया कि यह सब Gujarat चुनाव की वजह से हो रहा है। विजय नायर का शराब घोटाले से कोई लेना देना है ही नहीं। केजरीवाल ने यह भी आरोप लगाया कि यह आम आदमी पार्टी को कुचलने के लिए किया जा रहा है, क्योंकि उनकी पार्टी बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है और बीजेपी के लिए बड़ा चैलेंज बनकर सामने आ रही है। केजरीवाल ने यह भी आशंका जताई कि अब शराब घोटाले के नाम पर मनीष Sisodia को कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता है। पहले आपको सुनवाते हैं अरविंद केजरीवाल ने विजय नायर की गिरफ्तारी को लेकर आज क्या कहा है।
कल इन्होंने विजय नायर को गिरफ्तार किया। कौन है विजय नायर? आम आदमी पार्टी का एक छोटा सा कार्यकर्ता है, हमारा कम्युनिकेशन का काम देखता है। पहले इसने पंजाब में बहुत अच्छा काम किया था, पंजाब में हमारी सरकार बन गई। अब विजय Gujarat का कम्युनिकेशन संभाल रहा था, Gujarat की सारी कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी बनाता था, Gujarat का सोशल मीडिया देख रहा था, उसको इन्होंने गिरफ्तार कर लिया। कह रहे हैं कि उसने शराब घोटाला किया है दिल्ली में। मुझे समझ नहीं आता उसका शराब या शराब घोटाले से क्या लेना देना है। वो तो Gujarat का सोशल मीडिया देखता है, एक छोटा सा कार्यकर्ता है। पिछले कुछ दिनों से उसको रोज पूछताछ के लिए बुला रहे थे लोग। उस पर जबरदस्ती, जोर जबरदस्ती डाला जा रहा था कि झूठ मूठ मनीष Sisodia का नाम ले लो, नहीं तो तुम्हें भी गिरफ्तार कर लेंगे। पर वो आम आदमी पार्टी का एक सच्चा कार्यकर्ता है, उसने झूठ बोलने से इनकार कर दिया, इसलिए कल इसको गिरफ्तार कर लिया। इन्होंने मनीष Sisodia जी के घर पे रेड की, कुछ नहीं मिला। मनीष जी के बैंक लॉकर की तलाशी ली, कुछ नहीं मिला। अब ये इस तरह से जोर जबरदस्ती करके मनीष Sisodia को फंसाना चाहते हैं। इन्होंने विजय नायर के घर पे एक महीने में दो दो बार रेड की, वहां भी कुछ नहीं मिला। बुरी तरह से बौखलाए हुए हैं ये लोग, पागल हो गए हैं, क्योंकि Gujarat में हर रोज आम आदमी पार्टी का ग्राफ बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। Gujarat के लोग इनको अब खुल के सड़कों पे गालियां दे रहे हैं, इसलिए ये आम आदमी पार्टी को कुचलना चाहते हैं। 24 घंटे ये लोग बस यही सोचते रहते हैं कि आम आदमी पार्टी को कैसे कुचला जाए। पहले उन्होंने सत्येंद्र जैन को एक पूरे फर्जी केस में गिरफ्तार किया, फिर उन्होंने अमानतुल्लाह को एक फर्जी केस में गिरफ्तार किया, कल इन्होंने विजय नायर को गिरफ्तार कर लिया। अब अगले हफ्ते ये लोग मनीष Sisodia को गिरफ्तार करने वाले हैं। अगर इन्होंने विजय नायर जैसे एक छोटे से कार्यकर्ता को गिरफ्तार कर लिया है तो ये लोग किसी को भी गिरफ्तार कर सकते हैं।
और इस गंभीर और अहम मुद्दे पर बातचीत करने के लिए मेहमानों का पैनल हमारे साथ मौजूद है। शहजाद पूनावाला हमारे साथ जुड़े, प्रवक्ता बीजेपी का, स्वागत है आपका। संजय सिंह हमारे साथ जुड़े हैं, सांसद आम आदमी पार्टी, आपका भी स्वागत है। और डॉक्टर अजय कुमार हमारे साथ जुड़े हैं, प्रवक्ता कांग्रेस पार्टी। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है। शहजाद, मैं आपसे शुरुआत करना चाहता हूं। आपने एक छोटे मोटे कार्यकर्ता को गिरफ्तार कर लिया, फिर केजरीवाल कह रहे हैं आप कल Sisodia को गिरफ्तार कर लेंगे, पहले ही आपने सत्येंद्र जैन और अमानतुल्लाह को गिरफ्तार किया हुआ है। तो क्या आम आदमी पार्टी से इतने इतने ज्यादा परेशान है आप? आपका Gujarat में आपको डर लग रहा है?
देखिए, मैंने अरविंद केजरीवाल और संजय सिंह जी दोनों के मैंने वक्तव्य और प्रेस कॉन्फ्रेंस सुने थे। ये कह रहे हैं कि ये छोटा मोटा कार्यकर्ता है। विजय नायर 2014 से इनके लिए काम कर रहा था और न्यूज़ रिपोर्ट के आधार पर पता चलता है, जिसकी पुष्टि आम आदमी पार्टी के नेताओं ने की, कि ये इनके लिए बड़े बड़े सेलिब्रिटी भी ला रहा था और ये उनका फंड मैनेजर और कैंपेन स्ट्रेटेजिस्ट भी था। इसके ऊपर गंभीर सेक्सुअल हैरेसमेंट के आरोप लगे थे। ये कैरावैन न्यूज़ की रिपोर्ट है, ये मानते भी हैं, इसको विश्वसनीय मानते हैं। तब भी उसका डिफेंस अंकित लाल जैसे नेताओं ने किया और उसको पार्टी में रखा गया, इतनी उसकी पहचान थी। छोटे मोटे कार्यकर्ता अरविंद केजरीवाल जी से घर पे जाके तो नहीं मिलते होंगे, ये अरविंद केजरीवाल जी से घर पे भी मिल रहे थे। हालांकि मैं तस्वीर पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहता हूं, मैं तथ्यों पर आना चाहता हूं। एफआईआर में क्या लिखा है, Vijay Nair was the middle man, cash collector था, वो कैश कलेक्ट कर रहा था। किससे? संजय समीर महेंद्रू से, जो इंडो स्पिरिट्स के मालिक है। और मैं इसका एक प्रमाण प्रमाण नंबर वन दे रहा हूं। ये शोकॉज नोटिस इन्हीं की सरकार, संजय भाई की सरकार ने 2021 में शोकॉज नोटिस जारी किया। इंडो स्पिरिट्स एक ब्लैक लिस्टेड कंपनी थी, उसको ठेका नहीं दिया जा सकता था। उन्हीं की एक्साइज डिपार्टमेंट ने शोकॉज दिया, परंतु ये पैसों का लेन देन हुआ जो कलेक्शन शायद इस व्यक्ति ने किया उनके लिए और पंजाब के चुनाव में लगाया गया। और इसका पुष्टि किसने किया है? अमित अरोड़ा का जो ऑपरेटिंग ऑपरेशन आया है सार्वजनिक पटल पे, उन्होंने बताया 100 करोड़ का पैसा इनको दिया गया और इसीलिए इस पर कोई कार्रवाई नहीं की। अन्यथा मुझे संजय सिंह बता दे स्पेसिफिकली सवाल नंबर वन कि क्या इसके ऊपर इस शो कॉज नोटिस जो इन्हीं की सरकार ने जारी किया था, इन्हीं के एक्साइज डिपार्टमेंट ने, क्या उन्होंने इंडो स्पिरिट्स पे कार्रवाई की? दूसरा मैं आपको एक प्रमाण देना चाहता हूं, अर्जुन पांडे, अर्जुन पांडे जिसका नाम एफआईआर में है, वो लिखा गया है कि किस प्रकार से उसने भी कैश कलेक्शन किया मनीष Sisodia के लिए।
जी।
वो अर्जुन पांडे एक ऐसे न्यूज चैनल में काम करता है जिसका फैमिली रिलेशन आतिशी मार्लेना से है, हाँ या ना मुझे एक बार पुष्टि करके बता दे। और तीसरी बात यह है दिनेश अरोड़ा, दिनेश अरोड़ा अरविंद केजरीवाल के घर पे भी दिखाई दे रहे हैं और उनके नाइट क्लब चिका में मनीष Sisodia वहां पर गए थे डिस्कशन करने, शायद पता नहीं किस चीज का डिस्कशन करने गए थे।
जी। हम्म।
ये दिनेश अरोड़ा इनका तीसरा कैश कलेक्टर जिसका नाम यहां इस एफआईआर में है और उसने भी करोड़ों रुपए की राशि और पैसा जो है एफआईआर के माध्यम से पता चला है कि इसी महेंद्र से लिए थे।
जी।
और ऐसे अमनदीप ढाल जिसका भी नाम एफआईआर में है, उसको एल वन पंजाब और दिल्ली दोनों जगह मिला, वो भी आम आदमी पार्टी के निकट पाए जाते
हम्म। ठीक है, यानी आप कह रहे हैं कि तथ्यों के आधार पर कार्रवाई की जा रही है, ठीक बात संजय सिंह जी?
हैं। आज पांच दिन की रिमांड कोर्ट ने दी है, अगर तथ्य नहीं होते तो क्यों देती रिमांड?
ठीक है संजय सिंह जी, तथ्यों के आधार पर कार्रवाई की जा रही है और रिमांड कोर्ट ने दी है, बीजेपी ने नहीं। संजय जी।
देखिए, मैं समझता हूं कि आपने अपने चैनल पे कम से कम 50 कार्यक्रम दिल्ली की शराब नीति पे किया होगा, 50 कार्यक्रम। और जो रटा रटाए सवाल अभी कर रहे हैं आपके सामने शहजाद पूनावाला जी, ऐसे ही 50 बार यही रटा रटाया सवाल, अगर आप फ्लैशबैक में जाएंगे यही बोलते हैं ये। मेरा सवाल इनसे यह है कि आपने मनीष Sisodia के घर 14 घंटे छापेमारी की, क्या मिला आपको? आपने उनके लॉकर को चेक किया, आप पूरे देश को बताइए जो उनके बच्चे का झुंझुना मिला उसका कितना दाम है, बताइए। उनके घर पे कौन सी बेनामी संपत्ति मिल गई, कितने करोड़ रुपए आपको बरामद हुआ? दो बार आपने विजय नायर पे छापा मारा, उसके घर से क्या निकला, उसके घर से क्या आपको बरामद हो गया? पांच दिन से लगातार उस व्यक्ति को बुला के टॉर्चर करके एक ही चीज कही जा रही थी, मनीष Sisodia का नाम लो, मनीष Sisodia का नाम लो। उसका क्या मतलब है शराब नीति से? पंजाब के चुनाव में वो सोशल मीडिया का और कैंपेन का काम देख रहा था, वही काम वो Gujarat में देख रहा था, उसको पकड़ के गिरफ्तार। तो मैं तो ये कहना चाहता हूं कि Gujarat की हार का डर अगर इतना सता रहा है तो एक ही बार में सबको गिरफ्तार करके जेल में डालो, काम खत्म करो। ये दुनिया भर का 50-50 कार्यक्रम सिर्फ इसी दिल्ली की शराब नीति पे हो रहा है। और मैं बड़ी विनम्रतापूर्वक आपसे पूछना चाहता हूं विवेक जी, Gujarat के अंदर 75 लोग नकली शराब पी के मर गए, जिस राज्य में 27 साल से शराबबंदी है, जहां पर एक बूंद शराब की दिखनी नहीं चाहिए, वहां जहरीली शराब, नकली शराब बिक रही है।
जी,
कितने कार्यक्रम में शहजाद पूनावाला ने आके जवाब दिया Gujarat के ऊपर?
जी
कितने बीजेपी नेताओं की गिरफ्तारी हुई, किसके किसके घर में ईडी CBI गई, किससे पूछताछ हुई, किसको किसको जेल में भेजा गया? आप हिंदुस्तान की महाराजा पार्टी है, आप इस देश में महंगाई बढ़ेगी कोई जवाब नहीं देंगे, बेरोजगारी बढ़ेगी कोई जवाब नहीं देंगे, रुपया गिर रहा है कोई जवाब नहीं देंगे। अंकिता भंडारी को, एक गरीब की बेटी को यह कहा जा रहा है कि तुमको वीआईपी को स्पेशल सर्विस देनी है, गरीब की बेटियां भाजपा के नेताओं को स्पेशल सर्विस देंगी, उस पर आप कोई जवाब नहीं देंगे।
जी, मैं एक सेकंड आ रहा हूं। हाँ
रोज खाली बैठ के शराब नीति शराब नीति, अरे भाई क्या निकला मनीष Sisodia के घर, बताइए ना, बताइए क्या निकला विजय नायर के घर, क्या
ठीक,
ठीक है,
ठीक,
पकड़ा है आपने?
ठीक है
मैं तुरंत जवाब।
आप खाली पूरे देश को एक झूठ और भ्रम
संजय जी, मैं मैं एक सेकंड जवाब ले लूं, अजय आलोक से एक रिएक्शन में ले लूं, मैं उसके बाद आ रहा हूं आपके पास।
अजय कुमार,
फैलाने का एक ठेका ले रखा है इस पार्टी ने।
सॉरी माफ कीजिएगा, अजय कुमार जी से मैं एक रिएक्शन ले लूं। संजय जी मैं आ रहा हूं।
उसके बाद मुझे जवाब।
कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि भ्रष्टाचार की अगर कोई श्रेणी होती है तो उसमें अरविंद केजरीवाल और मनीष Sisodia को भारत रत्न मिलना चाहिए। आखिर ऐसा क्यों है डॉक्टर अजय कुमार जी?
देखिए, संजय जी हमारे अच्छे दोस्त हैं, तो इसलिए कोई किस तरह का उचित टिप्पणी नहीं करूंगा, लेकिन तीन चार चीजें जो स्पष्ट रूप से जो है, एक तो विजय नायर जी छोटे कार्यकर्ता नहीं, ये आप उसको किसी तरह से भी बोलिएगा उचित नहीं होगा। और दूसरी बात क्या है, देखिए जो नीति जो अगर नीति सही होती तो वापस लिया नहीं जाता। तीसरा, पहले 25 लाख के जो है डिपॉजिट होती थी, 25 लाख में छोटे छोटे दुकानदार भी जो है अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट करके अपने जो है शराब के ठेका में हिस्सा ले सकते।
हम्म।
इसको 5 करोड़ किया गया। इसका मतलब है कि ताकि बड़े लोग का ही खेल हो जाए। जो जो नीति के बारे में, क्योंकि आज और संजय जी ने ठीक कहा कि अंकिता के बारे में और ये सब के बारे में चर्चा होना चाहिए, और, और बात भी सही है कि अगर आप इस शराब नीति पर इतने चर्चा कर रहे हैं तो अंकिता के लिए भी जो है 8-10 कार्यक्रम विवेक जी आपसे अनुरोध करूंगा, आप कृपया कर लें, देश के हित में है। और भारतीय जनता पार्टी के भ्रष्टाचार के बारे में भी वो बराबर का, ये नहीं कह रहे कि किसी को किसी, नहीं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
नहीं नहीं अजय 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 जी नहीं, ऐसा नहीं है। नहीं, मैं आपके आरोपों का खंडन करना चाहूंगा। हमने अंकिता पर लगातार शोज किए हैं, लगातार सवाल पूछे और हमने समान सवाल पूछे हैं।
ठीक है, नहीं तो फिर तो मैं आपसे माफी मांगना चाहूंगा।
हमने कभी हमने कभी भी किसी भी खबर को किसी पार्टी के हिसाब से नहीं तोला।
नहीं तो, तो
हमने अंकिता पर सब सबसे ज्यादा शोज किए, अगर मेरी जानकारी में जहां तक मुझे पता है।
नहीं,
अजय जी अपनी आप जवाब पूरा करें, फिर शाहजाद मैं आपके पास आ रहा हूं।
नहीं तो, तो नहीं, मैं तो मैं विवेक जी मैं आपको धन्यवाद देना चाहूंगा, क्योंकि कभी-कभी इतने टीवी चैनल अलग-अलग टीवी चैनल्स के मैं भूल जाता हूँ, तो सॉरी उसके लिए मैं क्षमा मांगता हूँ।
जी जी
दूसरी बात है कि देखिए पॉलिसी में क्यों भ्रष्टाचार का बू आ रही है।
जी
मैंने पहले कहा कि 25 लाख का डिपॉजिट था, उसको 5 करोड़ किया गया।
जी
पहले 60% सरकारी सरकार को सरकार के द्वारा चले चले जा रहे दुकान को जो ठेके मिलते थे और 40% निजी क्षेत्र के लोग को, उसको 100% प्राइवेट करा दिया। और सबसे इंटरेस्टिंग थिंग है, और वो संजय जी को जवाब देना पड़ेगा कि जो हमने अध्ययन किया था कि ये वैल्यू एडेड टैक्स और ये एक्साइज और वैल्यू एडेड टैक्स के माध्यम से जो 300 रुपए का जो है ये 750 ml के बॉटल इंडियन लिकर के लिए, मैं विदेशी वाला शराब के बारे में नहीं कर रहा हूं, तो उसमें 300 रुपए का टैक्स बनता था पहले। अब नई नीति के आधार पर जो सबसे ज्यादा चिंता के विषय है कि वो 2-3 रुपए के आसपास हो जाता है। इसका मतलब है कि 300 रुपए के पहले 303 रुपए था, वो वो 3 रुपए। यदि सरकार को इतनी बड़ी नुकसान हो रही है, हर सेवेंटी सेवन फिफ्टी एम एल पर 300 रुपए का अगर आप टैक्स के छूट दे रहे हैं, तो रेवेन्यू तो कहीं कहीं से बढ़ नहीं सकता।
जी
तो एक तो वो चीज है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, देखिए एक चीज है,
जी जल्दी से पूरा कीजिएगा। हाँ अजय जी।
नहीं हाँ लास्ट है, इस शराब नीति में पूरी तरह से एक तो बहुत भारी तरह से जो है रेवेन्यू लॉस, जो हमारे जो अनुसंधान के मुताबिक है, हमारे जानकारी के मुताबिक हर बोतल पर 300 रुपए के आसपास का जो है राजस्व की जो है नुकसान हो रही है।
जी जी।
और पहले सरकार को 302 रुपए मिलते थे, अब 2 रुपए हो गए। अब ये जवाब जरूर देना वाजिब है जवाब देने के लिए। और मैं और मैं लास्ट में इतना ही कहूंगा, देखिए हमारे संबंध संजय जी के साथ हमेशा अच्छा रहा है, तो इसलिए मैं कभी जो है उन पर और किसी व्यक्तिगत आरोप नहीं लगाऊँगा, लेकिन ये जो शराब नीति पर जो है जिस तरह से भ्रष्टाचार के बू आ रही है वो सचमुच में चिंताजनक है और और इनको जवाब देना चाहिए।
सवालों के घेरे में, यानी कि दो मुख्य मुद्दा उठा रहे हैं आप, पहला एक रेवेन्यू लॉस और दूसरा आनंद फानन में नीति को वापस क्यों लेना पड़ा, इसका जवाब मैं आपसे लूँगा संजय जी, लेकिन इससे पहले शहजाद भी इसमें कुछ ऐड करना चाह रहे हैं। शहजाद, आप जवाब देना चाहते
देखिए, दोनों मेरे वरिष्ठ वरिष्ठ साथी बैठे हैं तो मैं बड़े शालीन तरीके से संजय भाई से कुछ और सवाल पूछना चाहता हूँ। हालाँकि संजय भाई ने अपना विवेक अधिकार, विवेश जो है विशेष अधिकार इस्तेमाल करते हुए शो कॉज नोटिस का भी जवाब नहीं दिया और जो मैंने स्पेसिफिक सवाल विजय नायर के बारे में पूछे उसका नहीं।
हैं। वो कह रहे हैं आप पचास कार्यक्रम से एक ही सवाल उठा रहे हैं।
आ, सर मुझे अपनी बात, हाँ नहीं, आप एक काम कीजिए, आप अपने प्रोड्यूसर को बोलिए पचास कार्यक्रम का मैंने पंद्रह सवाल, विवेक जी मेरा समय भाजपा का समय है, अब जवाब दे दूँ, आप मेरी बात तो सुन लो।
जी बोलिए। हाँ हम्म हम्म नहीं वो कह रहे हैं ना, मैंने मैं, मेरे प्रोड्यूसर ने नहीं, नहीं कहा। जी आप बोलिए, बिल्कुल बिल्कुल बोलिए। हाँ हाँ बोलिए।
मेरे पचास कार्यक्रम जहां पे आपने मुझे बुलाया है ना, उसमें जो मेरे पंद्रह सवाल थे और आज के जो मेरे सवाल है, अगर एक भी सवाल रेपिटेटिव हो तो मैं कार्यक्रम में माफी मांगकर चला जाऊंगा।
हम्म हम्म ठीक है
आपके प्रोड्यूसर को बोल देता हूं कि उनके पास जवाब नहीं होते ना, उस पचास सवाल के थे ना आज के हैं। दूसरी बात मैं आना चाहता हूं, देखिए कुछ स्पेसिफिक चीज पे मैं एक और तथ्य लाता हूं।
जी।
ये आम आदमी पार्टी का कैंडिडेट है करण लांबा, देखिए इसकी फोटो केजरीवाल के साथ है, लगा कैंडिडेट भी है।
हम्म जी कौन है करण लांबा?
करम लांबा को यूनिवर्सल डिस्ट्रीब्यूटर्स को, इनको भी एक लाइसेंस मिला था।
हम्म
मतलब ये जो बटा है ये अपने भाई भतीजे दोस्तों में ही बांटा है इन्होंने। मैं अब दूसरा स्पेसिफिक बात रखना चाहता हूं।
हम्म
देखिए विजय नायर कोई नहीं था, कुछ नहीं था, तो जिस दिन रेड हो रही थी उस दिन उसके घर पे दुर्गेश पाठक एक विधायक क्या कर रहा था? दुर्गेश पाठक एक बहुत सीनियर लीडर है आम आदमी पार्टी का, और ये मैं नहीं कह रहा, ये तमाम आपके न्यूज चैनल्स ने चलाई है खबर। या तो ये आप पे मानहानि का दावा कर दे अगर गलत है, क्योंकि हमारे यहाँ पे अगर गलत आरोप लगाते हैं तो संजय सिंह खुद भुगतभोगी है कि एलजी साहब ने मानहानि का दावा किया, इनको नोटिस भी गई और फटकार भी लगाई कि संजय सिंह जी अब वो आरोप नहीं लगा सकते, उनको हाईकोर्ट ने चेतावनी दी है उनको और इनके चार प्रवक्ताओं को। इन्होंने जिस प्रकार से अर्जुन अरुण जेटली के ऊपर जो आरोप लगाए माफी मांगनी पड़ी, गडकरी जी पे आरोप लगाए माफी मांगनी पड़ी, तो ये उनकी विश्वसनीयता का एक स्तर है।
हम्म हाँ हाँ ठीक है, मुद्दे पर मुद्दे पर हाँ मुद्दे पर हाँ
पर मैं तो पहला ये यूनिवर्सल वाले का जवाब दे दे, विजय नायर का जवाब नहीं दिया।
हाँ ठीक है, मुद्दे पर हाँ।
अब उन्होंने बोला कि देखिए विद्वेष की भावना से हो रहा है, मनीष Sisodia के यहाँ कुछ नहीं मिला। ये तो तब भी कहते थे कि सत्येंद्र जैन जी के यहाँ कुछ नहीं मिला। भाई सत्येंद्र जैन जी चार महीने से जेल में है संजय भाई, आप बताइए कि इतने ही कुछ नहीं मिला है और विद्वेष की भावना से कार्रवाई है, तो तीन तीन कोर्ट ने उनके खिलाफ आदेश दिए। 2019 में अगस्त में हाईकोर्ट ने आदेश दिया कि यह हवालाबाज है, 2022 जुलाई में हाईकोर्ट ने आदेश दिया कि यह क्रिमिनल बैकग्राउंड का है, केजरीवाल को फैसला करना चाहिए कि निकालना है कि नहीं निकालना है। और तीसरा जुलाई 29, 2022 को फैसला आया कि जो उनके खिलाफ ईडी की चार्जशीट है वो सही है और उनके ऊपर ट्रायल चलना चाहिए और प्राइमा फेसाई वो हवाला कर रहे हैं, उनकी न्यूज रिपोर्ट भी मेरे साथ है, तो क्या वो भी विद्वेष की भावना है?
जी ठीक है
चौथ और आखिरी बात, उन्होंने Gujarat की बात की।
हाँ जल्दी से हाँ।
Gujarat के ऊपर शराब की बात करने से पहले मुझे केवल संजय सिंह जी एक बात बता दीजिए, जगमल वाला जो आपका सोमनाथ का कैंडिडेट है जो कहता है कि शराब बहुत अच्छी चीज है, सभी लोग पीते हैं, क्या आप इस बयान के साथ हैं, हाँ या ना? आज आपने भगत सिंह जी के साथ तुलना विजय नायर की की, कल आपने अपनी तुलना कान्हा जी के साथ कर दी थी, और उन्होंने उन, उसके अलावा महात्मा गांधी के साथ आप तुलना करते हैं मनीष Sisodia की।
जी
मतलब कि महात्मा गांधी जी जो पूरा प्रोहिबिशन चाहते थे और आप चाहते थे वन पे वन। और एक लास्ट बात, बाकी सब छोड़ दीजिए, पंजाब सरदार भगत सिंह जी का जो मतलब एक जिसको हम कह सकते हैं कि उनके वहां पे एक कनेक्शन है, उसको भी नशा मुक्त करने के बदले नशा युक्त ऐसे किया।
ठीक जी।
गौनिका आपकी पत्रकार गई थी और उसकी ग्राउंड रिपोर्ट देखे मकबूलपुरा से, वहां पर जो वीडियो सामने आई कि एक लड़की अपने पैर पे खड़ी नहीं रह सकती है और गली गली मोहल्ले मोहल्ले में इन्होंने शराब और नशा आम कर दिया है।
ठीक है जी, मैं अब जवाब ले लेता हूं। ठीक है, मैं जवाब लेता हूं। संजय जी, एक तो शहजाद के सवाल, दूसरा कांग्रेस पार्टी का सवाल कि आपने रेवेन्यू को इतना कम कैसे कर दिया और आपने आबकारी नीति वापस फौरन क्यों ले ली, इन तमाम चीजों का जवाब एक बार में दें। जी
देखिए, ये कहीं रिटर्न में कोई आदेश नहीं जारी हुआ है कि शहजाद पूनावाला दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के प्रवक्ता हैं तो ये देश के महाराजा हैं। ये कोई जवाब नहीं देंगे। इन्होंने नहीं बताया कि Gujarat में जो 75 लोगों की जान गई नकली शराब पीने से, उसमें कितने लोगों की गिरफ्तारी हुई। भारतीय जनता पार्टी के जिला पंचायत सदस्य के घर पे नकली शराब पकड़ी गई थी, उसके खिलाफ क्या कार्रवाई हुई, कितने ईडी कितनी CBI ने बीजेपी नेताओं को पकड़ा और जेल में डाला। वहां पर बाकायदा एक वैन में शराब लोड करके पुलिस वालों पे वो वैन चढ़ा रहा, उसका वीडियो वायरल हुआ था।
हम्म
Gujarat जिस प्रदेश में 27 साल से भाजपा का शासन, जिस प्रदेश में घोषित तौर पे शराबबंदी, वहां 75 लोग मर गए। यही बगल में बाबा जी का राज है उत्तर प्रदेश में, 115 लोग अलीगढ़ में नकली शराब पी के मर गए। कोई जवाबदेही नहीं आपकी। आप महाराजा पार्टी है हिंदुस्तान की, आप देश में जो चाहेंगे वो करेंगे। उन्नाव कांड में आपका बलात्कारी विधायक उम्र कैद की सजा काट रहा है, उसके बारे में आपकी कोई जवाबदेही नहीं। हाथरस में एक गरीब बेटी की इज्जत तार तार हो जाती है, बलात्कारियों के साथ आपकी पार्टी खड़ी रहती है। मैं पूछना चाहता हूं पूरे देश को बताइए, आज अंकिता भंडारी को, उस गरीब की बेटी को किसके लिए विवश किया गया?
जी
कौन था वो वीआईपी जिसको
ठीक है संजय जी, लेकिन
ये
स्पेशल सर्विस देने के लिए कहा
मुद्दा
मुद्दे पे
गया,
ठीक है, एक सेकंड संजय जी,
इसमें चर्चा करना है तो कर
जिसके लिए उसको बीजेपी के
एक एक सेकंड,
देते हैं, आप चेंज करवा दो
पूर्व नेता,
नहीं नहीं नहीं,
टॉपिक
नहीं मैं, मैं देखिए आपने उनको इंटरप्ट नहीं किया,
टॉपिक को चेंज नहीं करना। मैं मैंने उनको इंटरप्ट किया था, वो जब टॉपिक से जा रहे थे मैंने उनको इंटरप्ट किया था।
आपने उनको देखिए आपने उनको इंटरप्ट नहीं किया, नहीं तो मैं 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 पूरी बात बोलूंगा, मैं पूरी बात बोलूंगा, मैं मैं पूरी बात बोलूंगा।
मैं मैं सिर्फ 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 आप, हाँ ठीक है, आप पूरी बात बोलिए, लेकिन टॉपिक के इर्द गिर्द ही रहिए, मेरा निवेदन है आपसे। जी नहीं नहीं ठीक है, आप, आप पूरी बात बोलिए लेकिन टॉपिक के इर्द गिर्द ही रहिए।
ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। नहीं, वो बता रहे हैं कि दुर्गेश पाठक एक कम पार्टी के कम नहीं, उन्होंने, अरे ये क्या कौन सा टॉपिक है, उन्होंने बताया ना आपके सामने कि एक कम्युनिकेशन इंचार्ज के घर में दुर्गेश पाठक कैसे चला गया, बताया ना इस
जी
रेड के दिन।
बात को। तो मुझे जवाब देने दीजिए ना, इनसे पूछने दीजिए, और जवाब देने दीजिए।
जी
तो और मैं ये कह रहा हूं आपसे कि इस देश के अंदर आपसे जुड़े हुए जो मुद्दे हैं उस पर भारतीय जनता पार्टी जवाब क्यों नहीं दे रही है? शराब के मुद्दे पे 50 कार्यक्रम कर चुके, india tv पर भी हम लोग भी आ चुके, जवाब दे दिए। Gujarat पे कितने कार्यक्रम हुए, Gujarat की शराब नीति पर कितना जवाब आपने दिया, देश को बताया आपने? ईडी खाली आप देश में जहरीली शराब पी पी के लोगों को मारेंगे। 525 दुकान नोएडा में है शराब की, 1700 दुकान बेंगलोर में है, 2200 दुकान गोवा में है।
आप बातें करते हैं शराब नीति पे। आप लोगों ने इस देश में भ्रष्टाचार का ठेका ले रखा है। कठुआ के अंदर आठ साल की बच्ची का बलात्कार हुआ था, तीन तीन मंत्री बीजेपी के तिरंगा लेके बलात्कारियों के समर्थन में निकले थे। ये ये बैठ के हमसे सवाल पूछते हैं रोज। भाई आप कौन होते हैं?
आज का मुद्दा क्या है भाई?
आप जवाब दीजिए देश को, महँगाई पर, बेरोजगारी पर,
एक सेकंड, शहजाद मैं आता
चलिए
अंकिता भंडारी पर आप जवाब दीजिए।
जी।
आप ये नहीं करेंगे कि आपके हिसाब से पूरा प्रोग्राम सेट होगा, आपके हिसाब से आप रोज बैठ जाएँगे, रोज हम आपको जवाब देंगे।
नहीं, आपने, ठीक है संजय जी, ठीक है,
मनीष Sisodia के घर क्या निकला आज बताइए इसको आप।
चलिए मैं बताता हूँ, चलिए मैं
आप इसका जवाब दे दीजिए।
आप बताइए विजय नायर
आपने सत्येंद्र
इसका जवाब दे देता
के घर क्या निकला,
जैन को, ठीक है संजय जी,
हाँ
आप बताइए क्या निकला।
आपने सत्येंद्र जैन को, आपने सत्येंद्र जैन को अभी तक बाहर नहीं आने दिया, आपने
हाँ
सत्येंद्र जैन, हाँ सत्येंद्र जैन,
अमानतुल्लाह खान को जबरन पकड़ लिया। जी मैं एक
हाँ मैं जवाब देता हूँ, एक
देखिए बीच बीच में
सेकंड, मैं
सेकेंड।
वो बोले नहीं
हालांकि ये पूरी,
संजय जी मैं पूछ लेता हूं, इन्हीं से पूछ लेता हूं।
ना, सत्येंद्र जैन पर
देखिए संजय
आपने
जवाब दे रहा हूं।
सिंह जी एक सांसद,
देखिए नहीं नहीं मैं सत्येंद्र जैन को बोल रहा हूं।
आपने मनीष Sisodia के घर पे दो दो बार रेड मारी, आपको बच्चे के झुंझुना के अलावा और क्या मिला बताइए मुझे।
बिल्कुल झुंझुना के अलावा कुछ ठीक। अब मैं जवाब दे दूं इसका?
देखिए नहीं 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 मैं
आप कल को मनीष Sisodia को भी गिरफ्तार कर
अब
सत्येंद्र जैन पे भी मुझे बोलने
लेंगे।
मैं जवाब दे दूं,
दीजिए।
हाँ बोलिए।
जवाब दे दूं, ठीक है।
विवेक जी ऐसे मत कीजिए, अगर डिबेट ऐसे चलाना हो तो उनको बोलने दीजिए अकेले,
अब देखिए मुझे लगता है एक एक करके जवाब देंगे संजय जी।
संजय जी एक सेकंड, आज इसी
अगर डिबेट उनको चलाना हो तो उनको बोलने दीजिए।
आ, भाई मेरा जवाब देने का मौका है।
नहीं नहीं संजय जी मैं उनसे आपकी बात पूछ रहा हूं।
नहीं नहीं सत्येंद्र जैन पे मैं बोल रहा हूं, मैं सत्येंद्र जैन पे बोल रहा हूं।
देखिए ये सांसद है, पर सांसद के रूप में बुली नहीं कर सकते किसी को। ये बुलिंग
विवेक जी मैं
संजय जी,
चल रहा है। एक तो आपके सवाल का भी जवाब नहीं दे
सत्येंद्र जैन पे बोल रहा हूं,
संजय जी एक तो देखिए टीवी डिबेट में एक तो गुस्सा ठीक बात नहीं है, मैं कह रहा हूं आपके ही सवाल मैं इनसे पूछ रहा हूं, इन्हीं से
रहे और मुझे भी बोलने नहीं दे रहे। हाँ बिल्कुल।
मैं सत्य
पूछ लेता हूं।
मैं कह रहा हूं कि चलिए मैं दो बातें कह रहा हूं स्पष्ट तरीके से, पर देखिए देखिए ये ये हाईजैक हो रहा है, डिबेट हाईजैक हो रहा
नहीं तो मैं सत्येंद्र जैन का उन्होंने मुद्दा उठाया था, मुझे जवाब देने दीजिए ना।
एक सेकंड में सुन लेता हूं उनको क्या कह रहे हैं।
है। नहीं नहीं, पर वो लगातार बोले और सारे मुद्दों, विवेक जी आप न्याय कीजिए, दो न्याय अगर तो आधा दो, यदि इसमें भी अगर बाधा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम, हमें पांच सेकंड दे दो, अन्यथा ये फिर फिर ये दिक्कत होगी।
नहीं नहीं बोलेंगे, लगातार दस दस सेकंड में कंप्लीट कर रहे हैं। बिल्कुल नहीं नहीं बिल्कुल मैं नहीं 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 ए, ए, एक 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 दस सेकंड आप अब रिक्वेस्ट है दस सेकंड दीजिए। हाँ संजय जी हाँ बोल।
नहीं नहीं, ये इस प्रकार का न्याय ना करे,
अच्छा ठीक है संजय जी, हाँ हाँ
इनको पांच मिनट दीजिए, इनको पांच मिनट दीजिए, इनको पांच मिनट दीजिए, पांच मिनट देखिए,
हाँ ठीक है ठीक है बिल्कुल।
ये विक्टिमहुड कार्ड पे ही
इनका चरित्र यही है।
नहीं नहीं
आ जाते हैं, एक्सपोज होने पर ये
सत्येंद्र जैन पे मैं जवाब दे रहा था, सुनने को तैयार नहीं।
समय बराबर मिलेगा, समय
विक्टिमहुड कार्ड ही आ जाता है
इनको पांच मिनट बोलने
समय
इनका।
दीजिए,
किसी को कम ज्यादा नहीं है। आप अपनी बात पूरी कर लीजिए फिर मैं जवाब ले लूंगा।
पांच मिनट बोलो ना, पांच मिनट बोलो आप,
बौखलाते क्यों हैं इतना, इतना गुस्सा क्यों हो जाते हैं ये जवाब मांगने पर?
पांच मिनट बोलिए अब। शहजाद पूनावाला
अरे संजय भाई, आप सांसद है, आप एक प्रतिनिधि है, जनप्रतिनिधि, इतना गुस्सा नहीं होना है, सवालों से डरना नहीं है। ये केवल विज्ञापन के स्लॉट पे आप आए और अपनी बात रख के चले जाए नहीं चलता है। डिबेट है, डिबेट में सुनना भी पड़ता है।
सवालों से अंकिता भंडारी पे जवाब दे रहे हो, जहरीली शराब पे जवाब दे रहे हो,
आप लोग विज्ञापन के इतने आदी हो चुके हैं, पैसा इतना खर्च करते हैं विज्ञापन पे कि हर शो को विज्ञापन समझते हैं। ये विवेक शांडिल्य का, ये कुरुक्षेत्र का शो है, ये विज्ञापन स्लॉट नहीं है।
जहरीली शराब पे जवाब दे रहे हो।
संजय जी आप कृपया करके मुझे बात रखने दीजिए।
यहां पे आके आप लोगों ने एक दादागिरी मचा रखी है देश के अंदर, किसी का भी
आपने आपने एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया, अब मुझे देने दीजिए।
हाँ
विवेक
गला दबा उठा के
अजय
जी मुझे,
जेल में डाल दो।
अजय जी भी कुछ कहना चाह रहा, आप बोल लीजिए फिर।
हाँ अजय जी को भी देना है।
हाँ संजय जी एक एक करके ना आप अब सुन लेते हैं अब क्या कह रहे हैं शहजाद।
मुझे लगता है देश की जनता बहुत समझदार है, वो समझ रही है कि कौन सवालों से भाग रहा है, कौन सवालों का
हाँ
नहीं, आप आप फेयर तरीके से डिबेट नहीं चला रहे हैं।
जवाब दे रहा है। आ, मुझे लगता है नहीं नहीं आपको तो कोई फेयर ही नहीं लगता कुछ, आप एक्सपोज होते तो फेयर नहीं होता।
मैं सत्येंद्र जैन पे जवाब दे रहा था, आप बोलने नहीं दे रहे।
नहीं हाँ, मैं दो तीन बातें, क्योंकि अजय अजय कुमार को भी मौका मिलना चाहिए बात रखने का, मुझे अपनी बात रखे, अजय कुमार जी भी अपनी बात रखे।
नहीं नहीं संजय जी, मैं सबको बराबर वक्त दे रहा हूं। मैंने आपको बोला, बोलने का मौका दिया, आपने शहजाद को दे दिया। जी नहीं वो भी बोल रहे हैं, हाँ बोलिए आप।
देखिए, मैंने दो महत्वपूर्ण विषय तथ्यों के साथ, शोकॉज नोटिस के साथ विजय नायर के विषय में इंडोस्पिरिट्स, हाँ अरे भाई मैं तो खुद ही एक ही टॉपिक बात कर रहा हूं, मैं अंकिता और ये वाले मुद्दे पे नहीं गया हूं।
हम्म टॉपिक के इर्द गिर्द रहेगा, मैं फिर बोल रहा हूं। हाँ जी हाँ हाँ हम्म बोलिए।
मैंने आपको स्पेसिफिकली इनकी सरकार का शो कॉज दिखाया, इंडो स्पिरिट्स का जो व्यक्ति गिरफ्तार हुआ है विजय नायर, जिसका कलेक्टर पैसा कलेक्ट किया है, उस पर जवाब नहीं आया। मैंने दिनेश अरोड़ा के संबंध केजरीवाल से क्या है, मैंने उसको कितना पैसा दिया गया, अमित अरोड़ा ने जो आरोप लगाए हैं, जो अमनदीप ढाल का है, उसके ऊपर कोई सवाल का जवाब नहीं है।
हम्म ठीक है हम्म
अब मैं दो बातें रखना चाहता हूं। इन्होंने कहा कि भाई मनीष Sisodia जी के घर पे क्या मिला। भाई मनीष Sisodia जी के घर पे जब रेड हुई एक महीने पहले, उससे पहले चीफ सेक्रेटरी की रिपोर्ट आई, वो रिपोर्ट भी बनी तो सबको पता था वो रिपोर्ट बन रही है शराब घोटाले पर। फिर वो CBI के पास गई, छोटा पॉकेट मार भी, पॉकेट मार या ब्लैक टिकट करने वाला भी होगा ना संजय भाई, वो भी अपनी जो क्रिमिनल प्रोसीजर वो घर में नहीं रखेगा। मनीष Sisodia तो फिर भी बड़े व्यक्ति हैं, वो तो बड़े लेवल के हैं, तो वो आप अपनी बिस्तर के नीचे झुंझुना ही रखेंगे, कोई पैसा नहीं रखेंगे। पर मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि सत्येंद्र जैन में यही आर्ग्यूमेंट आपने किया, जितेंद्र तोमर में यही आर्ग्यूमेंट आपने किया, कट्टर ईमानदार है, संजीव कुमार में यही आर्ग्यूमेंट किया, ताहिर हुसैन में आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि वो बेचारा मुसलमान है इसलिए कार्रवाई हो रही है। ये सारे आर्ग्यूमेंट कोर्ट क्यों नहीं सुनती आपकी? और दूसरी बात मैं आपसे पूछना, बेरोजगारी की बात कर रहे हैं ना संजय भाई, Gujarat में बेरोजगारी दर ढाई परसेंट है, आज दिल्ली में साढ़े आठ फीसद है अकॉर्डिंग टू सीएमआई डेटा, और नेशनल एवरेज 6.4 है। तो बेरोजगारी के बारे में आप हमसे चर्चा ना करें, अगर करना है तो वो दूसरा विषय है। पर मैं आज आपसे सवाल पूछ रहा हूं और मुझे जवाब चाहिए कि किस प्रकार से ये शराब नीति, इसमें भ्रष्टाचार हुआ नहीं हुआ तो क्यों वापस लिया?
जी हम्म ठीक है, जल्दी जल्दी करेंगे तो थोड़ा पेस भी बना रहेगा। संजय जी जवाब दीजिए, फिर मैं डॉक्टर अजय आपके पास आ रहा हूं। संजय जी।
देखिए, पहली बात तो सत्येंद्र जैन के मामले का सच पूरे देश को बताना चाहिए। सत्येंद्र जैन के मामले में ये पहली सरकार है, निर्लज्जता की पराकाष्ठा देखिए। जब जज ने इनसे सवाल पूछना शुरू किया कि सत्येंद्र जैन के खिलाफ साक्ष्य क्या है, तो ये इतने निर्लज्ज और बेशरम लोग हैं कि इन्होंने कहा जज बदलो, हमारे मुताबिक बात नहीं कर रहा है, इसको हटाओ। यह है इनका चरित्र। आप लोग जुडिशरी को प्रभावित कर रहे हैं, न्यायपालिका को प्रभावित कर रहे हैं। इनको पुराने तमाम नाम याद हैं, जितेंद्र तोमर, ये वो, बंगारू लक्ष्मण भूल गए। एक लाख रुपए की रक्षा सऊदी में दलाली खाते हुए आपका राष्ट्रीय अध्यक्ष पकड़ा गया, उसको सजा हुई थी। आप वो पार्टी हैं जिसके एक नेता जूदेव जी ने कहा था पैसा खुदा तो नहीं लेकिन खुदा से कम नहीं। आप वो पार्टी हैं, इसलिए ये मत बताइए। आप आज आप जवाब दीजिए महंगाई पर, बेरोजगारी पर, रुपया बयासी रुपए, डॉलर बयासी रुपए पे क्यों हो गया? आप बताइए पूरे देश को मनीष Sisodia पर विजय नायर पर जो भी आपने कार्रवाई की, आप कह रहे हो कि झुंझुना ही मिलेगा, पॉकेट मार भी होशियार रहता है। अरे भाई, तो ये सीबीआई को भेजते क्यों हो, ड्रामा करने भेजते हो? जब तुम्हें पता है कि सब हट चुका है तो ड्रामा करने जाती है आपकी सीबीआई। आप कह रहे हो कि आपकी सीबीआई ड्रामेबाज कंपनी है, किसी के भी घर जब मन में आए चले जाएगी, चौदह घंटे पूछताछ करेगी, घर में छापेमारी करेगी, तकिया फाड़ेगी, गद्दा फाड़ेगी, झुंझुना लेके आएगी। आपने आपने इसके लिए सीबीआई बना रखी है, ड्रामा करने के लिए।
जी।
चलिए
तो इसलिए जिन मुद्दों, आप बताओ ना, मनीष Sisodia का नाम लेने के लिए दबाव क्यों बना रहे थे विजय नायर पे? पाँच दिन तक पूछताछ करके क्या दबाव बना रहे थे? Gujarat के चुनाव के हार का डर इतना क्यों सता रहा है?
जी। जी।
इसका जवाब दो।
ठीक है,
मैंने पूछा तो 525 ठेका
ठीक है।
ठीक,
नोएडा में क्यों है?
जी।
अलीगढ़ में 115 लोग क्यों मर गए?
मैं जल्द जवाब
1700 ठेका बंगलौर में क्यों खोल
मैं एक बार अजय जी के पास जाकर फिर
दूँ,
रखा है?
आऊँगा आपके पास।
नो प्रॉब्लम, फिर
2200 ठेका गोवा में क्यों है?
जी।
अपनी शराब नीति पे कोई जवाब देते नहीं हो।
दिल्ली छोड़कर सब जवाब।
ठीक है, आप अपनी शराब नीति पर बात नहीं करते।
आपकी पार्टी में संत येदियुरप्पा रहते हैं,
ठीक है, नो प्रॉब्लम। उसमें भ्रष्टाचार हुआ है क्या?
जी।
कहीं भ्रष्टाचार हुआ है क्या?
आपकी पार्टी में संत
ठीक है।
चलिए,
येदियुरप्पा है, आपकी पार्टी में, अब देखे फिर बोल रहे हैं, ये फिर बोल रहे हैं, अब इनको बोलने दीजिए।
जी। नहीं नहीं, वो नहीं बोल नहीं रहे, वो वो, वो नहीं नहीं बोल रहे थे, वो
देखिए ना, टोका टोकी में
गुस्सा
वो
आ गए ना
नहीं होना है
मैंने उनको रोका था
तुरंत।
संजय भाई, आप तो इतने मधुर व्यक्ति हैं, इतना गुस्सा क्यों हो जाते हैं?
बीच में, वो मैंने रोका था उनको बीच में।
संत येदियुरप्पा, आप
संजय जी अब अपनी बात पूरी कर लीजिए आप। हाँ
गुस्सा मत होइए संजय भाई, गुस्सा अच्छा नहीं होता सेहत के लिए।
आ, शहनाज शहजाद तुम्हारी
लिकर और गुस्सा
शाहजाद भाई, शाहजाद भाई
पार्टी में संत
दोनों अच्छा नहीं है।
पूरा कर लीजिए।
येदियुरप्पा रहते हैं, महाराजा रेड्डी ब्रदर्स रहते हैं,
चलिए मैं जवाब देता, सारी चीजों का जवाब देता हूं,
हम्म
आप उसकी पार्टी हो।
सारी चीजों का जवाब देता हूं,
संत येदियुरप्पा व्यापम घोटाले वाले बाबा आपकी पार्टी में हैं, उनकी
सब जवाब देता हूं।
जी
पूजा करो, उनकी पूजा करो।
डन
ठीक है संजय जी,
वो चक्की
डन डन,
डॉक्टर अजय,
पीसिंग वाले
जवाब देता
डॉक्टर अजय काफी देर से वेट कर रहे हैं।
जिनके साथ आपने सुबह साढ़े छह बजे शपथ ली थी, संजय राठौड़ जो दुष्कर्म में शामिल थे, जिनके साथ मंत्री पद का शपथ लिया,
ठीक है संजय जी, संजय जी आपके पास वापस लौटूँगा और शहजाद से सारे जवाब लूँगा, लेकिन डॉक्टर अजय कुछ कहना चाह रहे हैं। डॉक्टर अजय, संजय जी, संजय जी ठीक है, मैं आ रहा हूं आपके पास,
देखिए देखिए
उनको
दोबारा आऊँगा।
विवेक भाई
कहा है शुभेंदु अधिकारी, उनकी अगरबत्ती लेके पूजा करो आप लोग।
विवेक भाई आवाज आ रही है ना?
ठीक है संजय जी, ठीक है, हाँ
उनको बता रहे हो आप भ्रष्टाचार पे कहानी।
हाँ हाँ बिल्कुल आ रही है, आप आप अपनी बात पूरी करें।
आवाज आ रही है विवेक जी? ठीक है। देखिए, दो प्रमुख बातें हैं और मैं दोनों पर थोड़ा सा टाइम दे दीजिएगा क्योंकि जितने जो है ज्यादा समय शहजाद जी और संजय जी ने इस्तेमाल कर।
जी। नहीं नहीं बिल्कुल, हाँ बोलिए आप। हम्म हम्म
देखिए, दो चीजें, एक तो पूरे देश में टीवी चैनल पर सवाल इसलिए खड़े हो गए, जैसे मध्य प्रदेश में पूरे बाँध उड़ गए, उस पर कोई चर्चा नहीं, mid day meal Madhya Pradesh में उस पर कोई चर्चा नहीं, महाराष्ट्र में 100 करोड़ विधायक लोग मंत्री बनने के लिए दे रहे थे, कोई चर्चा नहीं।
हम्म
तो हमारा कहना इतना ही है कि देखिए, लगातार जिस तरह से भ्रष्टाचार, जब तक अगर, और हम विवेक जी आरोप नहीं लगा रहे, ये सभी के लिए और देश के लिए, क्योंकि सोशल मीडिया में जो चल रहा है, तो एक तो सबकी साथ जो है, खास तौर से मीडिया का जो साथ जो है, पब्लिक भी समझ रही, क्योंकि देखिए आम आदमी पार्टी का शराब घोटाला काफी गंभीर मामला है, ये मैं मानता हूं, लेकिन उसके अलावा अगर आप मध्य प्रदेश में अगर खाने वाला घोटाला देख लीजिए, अगर आप व्यापम वाला घोटाला देख लीजिए, अगर आप शराब वाला कांड Gujarat में देख लीजिएगा, तो हमारा कहना है कि इनके अगर 50 कार्यक्रम कर रहे थे तो बाकी का कम से कम दस पंद्रह होने चाहिए, पहली बात।
हम्म हम्म।
दूसरी बात है, संजय जी से मैं फिर से अनुरोध करूं, देखिए जो आरोप है वो राजस्व का नुकसान की बात है, तो कोई भी अगर पॉलिसी बनाया गया तो राजस्व नुकसान हो तीन सौ रुपए प्रति सेवन फिफ्टी लीटर, तो ये बहुत बड़ा अमाउंट हो जाता है। तो हमारा हमारा इतना ही कहना है कि ये आम आदमी पार्टी के लिए एक बहुत ही सीरियस चुनौती है कोर्ट में साबित करने के लिए कि वो निर्दोष है। हर एक 750 बोतल के ऊपर 300 रुपए का राजस्व का नुकसान हुआ दिल्ली सरकार। हर 25 लाख को आपने 5 करोड़ में जो है उसको एस्टेब्लिश कर दिया। दूसरी तीसरा बात जो पब्लिक डोमेन में पता नहीं संजय जी बता सकते हैं, शहजाद जी बता सकते हैं, जो व्यक्ति को जो दिल्ली में ठेका दिया गया उसको पूरा पूरा ठेका जो है पंजाब में दिया गया। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि 60-40% का जो सरकार, क्योंकि सरकार के दुकान के जो सरकार, एक तो सरकार का टैक्स का रेवेन्यू, और विवेक जी ये बहुत थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, टेक्निकल हो सकता है, अगर एक्साइज में रेवेन्यू खत्म हो गया वो अपने जगह पर जो हजारों करोड़ पर जा रहा है, उसके अलावा सरकारी दुकान 60%, सरकार उससे पैसे और कमाती थी उसके अलावा राज टैक्स के अलावा, तो वो भी खत्म हो गए।
हम्म।
तो इसीलिए पर लास्ट में हम इतना ही कहेंगे, जितना इंपॉर्टेंट ये घोटाला है और ये बहुत ही, और आम आदमी पार्टी हमारे राजनीतिक प्रतिद्वंदी है और उनको जो है हमेशा हम लोग विरोध करेंगे और इसमें बहुत बड़ा भ्रष्टाचार का बू आती है, परंतु मीडिया के लिए भी, मीडिया के लिए भी सर एक चीज है, अगर मध्य प्रदेश में, अगर आपका, अगर आपका हरियाणा में, अगर आपका उत्तर प्रदेश में यदि उस तरह के आप कवरेज नहीं दे रहे हैं तो आपके साथ पर भी प्रश्न चिन्ह उठेंगे।
जी। जी। हम्म। हम्म।
ये मैं आपसे विवेक भाई एक, एक बड़े भाई के नाते मैं अनुरोध,
नहीं, india tv इस बात के लिए आपको प्रॉमिस करता है कि india tv पर हर तरह के और हर स्टेट से जुड़े मुद्दे उठाए जाते हैं, लेकिन आपके आरोपों का जवाब मैं संजय जी से ले लेता हूं, उसके बाद मैं शहजाद आपके पास एक छोटा सा आंसर ले लो।
मुझे तो दोनों ही घेर रहे हैं, दोनों मिलकर घेर रहे हैं।
अजय, नहीं नहीं, अजय जी से थोड़ा, उसके बाद आपके पास
मुझे एक दो तीन बात रख देने
अरे संजय जी को
एक छोटा सा जवाब संजय जी से,
दीजिए, उसके बाद पूरा कंसोलिडेटेड ले लीजिए, वरना बहुत लंबा खिंच जाएगा।
बोलने दो शहजाद भाई, शहजाद
ए, एक
मुझे एक जवाब दे देने दीजिए,
भाई संजय जी को
एक
उसके बाद कर लीजिए ना।
बोलने दीजिए,
संजय जी एक छोटा सा जवाब, शहजाद भाई छोटा सा जवाब ले लेता हूं।
नहीं, मैं बार बार कैसे यील्ड करूं अपने पार्टी का समय पर सारे हमले मुझ पे ही हैं।
संजय जी एक छोटा सा, देखिए
आपने
अरे बोलने दो यार शहजाद भाई, शहजाद भाई
उनका डायरेक्ट अटैक उन पर है ना कि रेवेन्यू लॉस स्टेट के लिए कैसे संभव
चलिए,
संजय
हो सकता है और आबकारी नीति
आपका विवेक जी,
जी को जवाब देने दीजिए यार।
वापस कैसे ले ली।
आपका विवेक है, आपका न्याय है, आपका न्याय है, आपका विवेक, आपका न्याय।
संजय जी छोटा सा आंसर, फिर मैं शहजाद जी से सवाल लूंगा।
देखिए देखिए विवेक जी, ऐसा है आपने अभी उनकी बेचैनी देखी, इस तरीके से बेचैनी से बात नहीं होती है, उनको
जवाब देना बेचैनी है।
मैं एक सेकंड आ रहा हूं,
मौका दीजिए, वो अपनी बात कहे
आप
एक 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 करके बोलते हैं ना,
तब मुझसे जवाब ले लीजिएगा।
मेरे खिलाफ व्यक्तिगत टिप्पणी जायज है क्या?
एक एक करके। नहीं नहीं नहीं
नहीं आप दीजिए
क्योंकि मैं छोटा हूं, मैं सांसद नहीं हूं।
नहीं नहीं बे, बे, बेचैनी वाली बात कोई पर्सनल टिप्पणी नहीं है, ठीक है बोलिए।
चलिए, नहीं नहीं, पर्सनल टिप्पणी करे, उन्होंने पहले भी बातें कही, अभी आप उनको अलाउ कर रहे हैं, ठीक है।
हाँ अब उनको ये फिर टाइम किलिंग हो रहा है ना।
अरे भाई आप
बोलिए संजय जी, बोल लीजिए, अब
नहीं, उन्होंने
नहीं, मैंने
जल्दी पूरा कर लीजिए आप।
जब किया तब वो टाइम किलिंग नहीं था।
मैंने कहा कि शहजाद पूनावाला जी
एक सेकंड।
ठीक है, ठीक है।
आज।
आप सही है, बोलिए।
उनको टाइम दीजिए ना भाई बोलने के लिए, मैं तो खुद कह रहा हूं।
सर मैं सबको टाइम दे रहा हूं
मैं बोल लेता, इतने देर में मैं खत्म
उनको दीजिए टाइम, बोलने दीजिए।
सर, मैं सबको सर मैं सबको
कर देता, मुझे बोलने दीजिए। चलिए मैं दो तीन बातें रख लेता हूं, उसके
वो महाराजा पार्टी के
ए, ए, ए,
बाद
प्रतिनिधि हैं सर, वो महाराजा पार्टी के प्रतिनिधि हैं।
एक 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 संजय जी आप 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 संजय जी आप बोल लीजिए आप।
आप बोलिए, पांच दस मिनट पंद्रह मिनट बोलिए आप अकेले।
अच्छा आप दोनों डिसाइड कर लीजिए पहले कौन बोलेगा, मैं मैं ही कुछ नहीं बोलता हूं।
नहीं नहीं
समय तो मेरा है बोलने का। वैसे
नहीं, पहले वही बोलेंगे, वो महाराजा पार्टी के प्रतिनिधि
चलिए बोलिए शहजाद जी, आप शुरू कीजिए। हाँ चलिए,
आपने खामा खा के डेढ़ मिनट गंवा दिए इसी चीज में।
है। पंद्रह पंद्रह मिनट दीजिए टाइम उनको।
मैं बोल देता हूं दो तीन बातें।
ये ये जो
हाँ चलिए,
हाँ मैं दो तीन बातें बोल देता हूं क्योंकि दोनों पार्टी, देखिए
जी
हाँ जी जी, प्लीज प्लीज शहजाद जी।
दोनों पार्टी, हाँ बहुत बहुत धन्यवाद सांसद साहब। दोनों पार्टी करप्शन के ट्विन टावर है, इसलिए दोनों का भ्रष्टाचार को बचाना और भारतीय जनता पार्टी जो करप्शन पे एक्शन लेती है उस पर हमला करना, ये उनका स्वाभाविक प्राकृतिक, इनकी उन्होंने तो निकाह भी किया था 2013 में, भूल गए क्या दोनों ने मिलकर। पर बहरहाल मैं दो तीन स्पेसिफिक बातें करना चाहता हूं। पहले इन्होंने कहा कि भाई बड़ा दबाव डाला जा रहा है विजय नायर पर, उसको बोला जा रहा था मनीष Sisodia का नाम लो। भाई आज तो रिमांड के पहले उनके वकील खड़े हुए होंगे और जज को बोले होंगे कि हम पर ये सीबीआई, ये जो एजेंसी है ये सारे कार्य कर रही है, हमें परेशान कर रही है, हमें प्लीज रिमांड में मत दीजिए। फिर भी कोर्ट ने रिमांड दे दी। मतलब कि इनके जो पुष्टि, आरोपों की पुष्टि तो कोर्ट भी नहीं कर रहा। इन्होंने कहा सत्येंद्र जैन के मामले में बीजेपी ने और एजेंसीज ने जाकर कहा कि जज बदल लो, ठीक है, तो ये तो जुडिशरी और जज के फेवर में है ना। इसी जज ने कहा prima facie sufficient evidence against Satyendra Jain, trial should be held against him. स्वागत करते हैं इसका, मंत्री क्यों बनाकर रखा है। हाईकोर्ट के जज ने कहा, सुन लीजिए, 2019 में पेज 16 18 में से पैरा 30, सत्येंद्र जैन हवालाबाजी कर रहे थे, ट्रांजैक्शंस उनके हैं। बताइए स्वागत करते हैं नहीं करते हैं। 2022 का जुलाई का ऑर्डर है हाईकोर्ट का, उन्होंने कहा कि ये आपराधिक पृष्ठभूमि का है, केजरीवाल जी तय करें। अब बताइए जज की बड़ी आप जो है मान्यता रखते हैं ना, हम तो जज के ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं, आप तो जज को मानते हैं, तो क्यों केजरीवाल कट्टर ईमानदार कह रहे हैं जब जज ये नहीं मान रहा है बात को और आज तक राहत नहीं मिली। तीसरी बात, इन्होंने येदियुरप्पा, ऑपरेशन लोटस, ये ऑपरेशन लोटस के बारे में अजय कुमार ने भी बोला, व्यापम पर भी चर्चा आ गई सारी जगह।
ये नोएडा में साढ़े पांच सौ ठेके आपके,
हाँ नोएडा, मैं स्पेसिफिकली देता हूं ना, व्यापम के बारे में चर्चा करते हैं, ये व्यापम के बारे में दोनों बहुत बोलते हैं। मैं अजय कुमार से पूछना चाहता हूं, डेढ़ साल उनकी मध्य प्रदेश में सरकार थी, व्यापम में इतना घोटाला था, डेढ़ साल उनके पास थे, करप्शन के केस लगाकर शिवराज चौहान को और बाकी सारे जो लोग थे उनको जेल में डाल देते। इनकी पंजाब में सरकार है, इन्होंने कहा पंजाब में भी एमएलए खरीदने गए थे हम बीजेपी वाले, ऑपरेशन लोटस का जो ऑडियो अभी तक आया नहीं है। भाई संजय जी ये बता दो, सीबीआई को मिलने गए जब आप लोग, तो क्या वो ऑडियो दिया है या मीडिया को दे रहे हो, या पंजाब में आपने एफआईआर, वहां पे तो आपकी पुलिस है, और चलिए पुलिस पर भरोसा नहीं है तो आप क्रिमिनल कंप्लेंट कोर्ट में करा सकते हैं, जैसे हमने सोनिया और राहुल गांधी के खिलाफ नेशनल हेराल्ड में कराई थी, कोर्ट से आदेश हुए। आपने कोई क्रिमिनल कंप्लेंट हमारे करप्शन के बारे में इतना प्रूफ है, येदियुरप्पा जी का प्रूफ है, हिमंता बिस्वा शर्मा का प्रूफ है, एलजी का प्रूफ है, सारे प्रूफ आपके पास है, आप क्यों जाकर कोर्ट में कोई कंप्लेंट करा के हमें जेल में क्यों नहीं ठूस देते?
ठीक है जी, ठीक है, हम्म आखिर जल्दी से।
और आखिरी आखिरी बात, पंजाब में इनकी सरकार आई है, वहां पर उनकी माइनिंग पॉलिसी को हाईकोर्ट ने रद्द किया है।
हाँ हम्म
वहां पर सरकारी मुलाजिमों को पैसे देने के लिए उनके पास पैसे नहीं बचे और वहां पर भी ठेके खोल दिए हर मोहल्ले में, वहां पर नशा आम कर दिया हर मोहल्ले में, वहां के उनके जो विधायक है पुलिस को रोकते ही कार्रवाई करने के लिए, यहां पर जो लोग हैं उनको उठाने के लिए पुलिस को भेजा जाता है। और ये हमसे बात कर रहे हैं कि हम सरकार चला रहे हैं। नशा मुक्त करने के बदले नशा युक्त दोनों जगह कर दिया। और एक बोलता है सोनिया गांधी पर कार्रवाई सही है, दूसरा बोलता है सत्येंद्र जैन पर कार्रवाई सही है, और दोनों मिलकर बोलते हैं कि ईडी जो है और सीबीआई जो है वो विद्वेषपूर्ण कार्रवाई कर रहा है।
जी ठीक है, ठीक है, बहुत सारे बिंदु आ गए, मैं अब जवाब ले लेता हूं। ठीक है, ठीक है शहजाद जी, मैं एक बार संजय जी से जवाब ले लूं, फिर मैं डॉक्टर अजय आपके पास आ रहा हूं।
गजब है।
संजय जी आपकी बारी, आपका जवाब देने का वक्त है।
देखिए, वो इतनी देर बोलते रहे, मैं रोका, एकदम कुछ भी नहीं बोला।
जी।
अब मैं एक एक करके उनकी बातों का जवाब दे रहा हूं, थोड़ा समय लगेगा तो उसको ध्यान से सुनिएगा। पहली बात तो ये कि हेमंत विश्व शर्मा पे संजय सिंह ने कोई आरोप नहीं लगाया था। वाटर स्कैम, वाटर घोटाले का आरोप भारतीय जनता पार्टी ने लगाया था, बुकलेट जारी की थी। देखिए, आप भारतीय झुट्ठा पार्टी का असली चेहरा यही है कि वो मेरे ऊपर डाल रहे हैं, कह रहे हैं अगर इतना है तो जाइए कार्रवाई कराइए। अरे भैया, तुमने जारी किया था, बुकलेट बना के जारी किया था। हेमंत शर्मा महाभ्रष्टाचारी है, उसकी बुकलेट है वाटर स्कैम में। अब आ जाइए मुकुल राय, शारदा स्कैम, नारदा स्कैम भारतीय जनता पार्टी ने जारी किया था। आपने कहा था वो महाघोटालेबाज है, फिर आपने कहा वो महाघोटालेबाज हमारी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनेगा। ये आम आदमी पार्टी ने नहीं किया था, भारतीय जनता पार्टी ने किया था। शुभेंदु अधिकारी, भारतीय जनता पार्टी ने उसके शारदा स्कैम का मामला जारी किया था, उसके भ्रष्टाचार को उजागर किया था। फिर कहा शुभेंदु अधिकारी उधर तू स्कैम कर रहा था, इधर आ जा, वॉशिंग मशीन में तुझे साफ करते हैं, और फर्स्ट क्लास उसको आपने लीडर ऑफ अपोजिशन बना दिया। चक्की पिसिंग, अजीत पवार चक्की पिसिंग पिसिंग पिसिंग, हजारों करोड़ का घोटाला किया है। उसी अजीत पवार को लेकर साढ़े छह बजे सुबह सुबह देवेंद्र फडणवीस शपथ लेते हैं। किसने आरोप लगाया था? आम आदमी पार्टी ने नहीं, भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया था। येदियुरप्पा, संत येदियुरप्पा महाभ्रष्टाचारी खनन मामले में उनको आपने हटाया था कि नहीं नहीं ये तो भ्रष्टाचारी है, इसको हम मुख्यमंत्री नहीं बनाएंगे। बोले दोबारा आओ तुमको संसदीय बोर्ड में रखेंगे। तो जो आपने मेरे एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया, वो कौन सा वीआईपी है, भारतीय जनता पार्टी का कौन सा नेता है, एक गरीब की बेटी अंकिता भंडारी को स्पेशल सर्विस देने के लिए जिसको कहा गया, उसका नाम देश आपसे पूछ रहा है, उसको बताइए। मनीष Sisodia को आप जेल में डालना चाहते हैं, डालिए। विजय नायर पे दबाव बना रहे हैं, मनीष Sisodia का नाम लेने के लिए दबाव बनाइए।
जो कुछ भी करना है Gujarat की हार से बचने के लिए आपको डर सता रहा, आप कीजिए। ये सब बातें किसी दूसरे को बताइएगा। भ्रष्टाचारी जो आपकी पार्टी में आ जाता है वो तुरंत राजा हरिश्चंद्र हो जाता है, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, वो पवित्र हो जाता है तुरंत। जो बलात्कारी आपकी पार्टी में आ जाता है वो तुरंत बलात्कारी से देवता हो जाता है। कठुआ में एक आठ साल की बच्ची के बलात्कार के मामले में जो बलात्कारी थे उनको बचाने के लिए बीजेपी के तीन मंत्री तिरंगा झंडा लेके निकले थे। ये बात कर रहे हैं नैतिकता की, एक बार भी जवाब नहीं दिया। 115 लोग अलीगढ़ में मरे थे नकली शराब से, उस मामले में क्या हुआ? एक बार भी जवाब नहीं दिया। 75 लोग Gujarat में मर गए नकली शराब से, जहां घोषित तौर पर शराबबंदी है, उस मामले में क्या हुआ? 1700 ठेका बंगलौर में क्यों है? 2200 ठेका गोवा में क्यों है? क्यों है 525 ठेका नोएडा में? आप पूरे देश का ठेका लेके घूम रहे हैं, बेरोजगारी पे, महंगाई पे, रुपया के गिरते हुए स्तर पे आप कोई जवाब नहीं देंगे।
ठीक है। जी।
आपने किडनी की दवा पे टैक्स लगा दिया, कैंसर की दवा पे टैक्स लगा दिया, हार्ट की टीबी की दवा पे टैक्स लगा दिया, दूध दही छाछ आटा दाल चावल सबको सब महंगा कर दिया,
जी। ठीक है, हाँ जी।
जी
ठीक है
आप
ठीक है।
संजय जी, जी ठीक है, एक
कोई जवाब नहीं देंगे। आप अडानी
विवेक जी,
छोटा जवाब ले
को
जी हाँ
लेता हूं दस सेकंड में, मेरे पास वक्त
दुनिया का दूसरे नंबर
बिल्कुल
बहुत सीमित है
एक मिनट
का अमीर
जी,
बिल्कुल बिल्कुल
बनाएंगे।
जल्दी से।
जी बिल्कुल।
हाँ
विवेक जी।
देखिए, बार बार जब शराब के घोटाले का सवाल का जवाब ना हो, हवाला घोटाले का सवाल का जवाब ना हो, तो एक हमारी 19 साल की बेटी का ये बार बार जिक्र कर रहे हैं, जिस पर तो कार्रवाई हुई, पर संदीप कुमार जिस प्रकार से शोषण कर रहा था महिलाओं का राशन कार्ड के लिए, तब यही पार्टी ने उसका आकर बचाव किया और कहा कि ये तो कट्टर ईमानदार है, ये तो कान्हा की तरह साफ है, पाक है।
डॉक्टर अजय आ रहा हूं,
ये इन्होंने कहा, ये पार्टी का चरित्र है इनके। अच्छा चलिए, बाकी आरोपों के बारे में आपने कहा कि हमने आरोप लगाए, तब तो कांग्रेस उसका बचाव करती थी और इस कांग्रेस के साथ आप ही घुल मिल गए थे 2013 में, पर छोड़ दीजिए, आपने जो आरोप लगाए उसका बता दीजिए ना। आपने ऑपरेशन लोटस बोला, मैं आपसे पूछ रहा हूं पंजाब में एफआईआर की कि नहीं की? वो ऑडियो कहां है, जरा एक बार जारी तो कर दीजिए। इतना प्रूफ है आपके, एक सेकंड, इतना प्रूफ है हमें एक्सपोज करने का।
ठीक है शहजाद भाई, सीमित वक्त सीमित है मेरे पास जी, वक्त सीमित है, हाँ।
और ये क्रिमिनल, ये क्रिमिनल एक्ट है, अगर किसी डेप्यूटी सीएम को ऑफर किया गया है ब्राइब, ये तो क्रिमिनल एक्ट है, इसको दबाना भी क्रिमिनल एक्ट है। तो आप क्यों कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके या मीडिया को नहीं तो एफआईआर करके या कोर्ट में जाकर हमें एक्सपोज क्यों नहीं करते? और फिर आपने आरोप लगाया है Gujarat का, आपने आरोप लगाया यूपी का,
देखिए,
बहुत महत्वपूर्ण बात।
आपने आरोप लगाया बेंगलुरु का।
हम्म
भाई एक भी कोर्ट का ऑर्डर हो कि भाई इसमें भ्रष्टाचार हुआ है तो बता दीजिए।
ठीक है,
आपके पास एक भी सीवीसी की रिपोर्ट हो, आपके पास कोई भी ऐसा तथ्य हो तो एफआईआर जाकर आप भी कर सकते हैं, हमारे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें।
ठीक, मैं जी जी ठीक है, मैं मैं देखिए मेरे पास वक्त बहुत सीमित है, मैं मेरे पास वक्त बहुत सीमित है और वक्त खत्म हो चुका है।
किसने रोका है? आप एक पार्टी थी कि पहले बोलते थे फर्स्ट रेजिग्नेशन then investigation, आज इन्वेस्टिगेशन के बाद भी नो रेजिग्नेशन।
मैं माफी चाहूंगा आप तीनों मेहमानों से, मुझे डिबेट यहीं रोकनी पड़ेगी क्योंकि टाइम ओवर हो चुका है। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। यह मामला काफी तूल पकड़ता जा रहा है और आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच विवाद की वजह भी बनता जा रहा है। दोनों पार्टियां एक दूसरे के ऊपर खुलकर आरोप लगा रही हैं और मामला लंबा खिंचता भी दिख रहा है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।